Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eighth quadrilaterals exercise 8.2 sum number first. A B C D is a quadrilaterals. हमारे पास A B C D quadrilaterals given है विच जिसके अंदर P Q R S are the mid points on the sides, यानी पी हमारे पास ए बी के ऊपर मिड पॉइंट है, क्यू हमारे पास बी सी के ऊपर मिड पॉइंट है, आर हमारे पास सी डी के ऊपर और एस हमारे पास डी ए के ऊपर मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट से हिंट है कि हमारे पास ये मिड पॉइंट थ्योरम के अकॉर्डिंग सोल्व होगा। A C is the diagonal, जो ए सी हमारे पास है अपोजिट साइड को मिलाने के बाद जो लाइन ड्रॉ करते हैं वो हमारे पास डायगोनल है। शो that, हमने शो क्या करना कि जो एस आर यानी जो मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करने के बाद जो लाइन बनेगी एस आर पैरेलल शो करनी हमने ए सी के। तो फर्स्ट हमारे पास ट्रायंगल देखेंगे, इन ट्रायंगल डी ए सी के अंदर हम मिड पॉइंट को ज्वाइन करेंगे। यहाँ से हम मिड पॉइंट को पहले ज्वाइन करेंगे। अब फर्स्ट पार्ट में हमने शो करना एस आर पैरेलल है, एस आर पैरेलल है ए सी पे। फिर हमारे पास in triangle D A C, D A C के अंदर हमारे पास S and R the mid point है, mid points of D A and D C, C D के दोनों के मिड पॉइंट्स हैं। So by mid point theorem हमने डायरेक्ट यूज करना है मिड पॉइंट थ्योरम से। अगर किसी ट्रायंगल में मिड पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो जो लाइन ज्वाइन करने के बाद लाइन बनेगी जो एस आर है पैरेलल होगी ए सी की, और जिस लाइन के पैरेलल है उसी लाइन के यानी जो एस आर की वैल्यू भी क्या होगी, ये कंप्लीट लाइन का हाफ होगी। यानी इसकी डिस्टेंस अगर हमारे पास लेंथ एट सेंटीमीटर तो इसकी लेंथ हमारे पास फोर होगी, यानी इसका हाफ होगी। यही हमने फर्स्ट पार्ट में शो करना था। ये हमारा हो गया पॉइंट नंबर वन। नाउ अब सेकंड पार्ट में, सेकंड पार्ट में हम क्या शो करेंगे, जो पी क्यू इक्वल शो करेंगे एस आर। सबसे पहले हमारे पास जो पी क्यू को हम फर्स्ट पॉइंट में हमने एस आर को इसके पैरेलल शो किया था, अब पी क्यू को हम इसके पैरेलल शो करेंगे। तो इन ट्रायंगल बी ए सी, इस ट्रायंगल के अंदर देखो पी एंड क्यू, ये भी हमारे पास मिड पॉइंट है, P and Q are mid points, mid points हैं। So by mid point theorem, मिड पॉइंट थ्योरम से हमारे पास क्या होगा, जो इसको ज्वाइन करने के बाद जो लाइन बनेगी हमारे पास, जो पी क्यू है वो पैरेलल होगी हमारे पास किसके, ए सी के। और यहाँ से जो पी क्यू की जो वैल्यू है वो हमारे पास क्या होगी, वन बाई टू होगी ए सी के। ये हमारा हो गया सेकंड पार्ट। अब फर्स्ट पार्ट में हमने क्या प्रूव किया था कि जो एस आर है वो पैरेलल है हमारे पास ए सी के बाय फर्स्ट पार्ट, और एस आर की वैल्यू हमारे पास क्या थी, वन बाय टू ए सी के। ये हमारा फर्स्ट पार्ट था। अब देखो फर्स्ट और सेकंड दोनों को हम कंपेयर करते हैं, कंपेयर फर्स्ट एंड सेकंड को, दोनों को कंपेयर करने के बाद यानी अब पी क्यू की वैल्यू हमारे पास one by two A C, S R की वैल्यू भी हमारे पास क्या वन बाई टू ए सी, दोनों एक ही ऑब्जेक्ट के इक्वल है, it means वो आपस में भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। जो पी क्यू की वैल्यू होगी इक्वल टू एस आर। और यहाँ से कंपैरिजन ये भी होता है पी क्यू किसके पैरेलल है, ए सी के, और एस आर भी पैरेलल है ए सी के। This implies हमारे पास जो पी क्यू है वो पैरेलल भी होगी एस आर के। यहाँ से हमारे पास हो गए दोनों पॉइंट, ये पॉइंट नंबर हमारे पास को थर्ड नेमिंग कर सकते हैं। Now third part में अब शो करेंगे पी क्यू आर एस। अब यहाँ से सभी लाइंस को यहाँ भी ज्वाइन करेंगे, पी क्यू आर एस, यानी इन लाइंस को भी ज्वाइन करने के बाद हमने जो फिगर बना उसको हमने P Q R S is, is a parallelogram. क्या ये पैरेललोग्राम है? पैरेललोग्राम के लिए हमारे पास Question होता है कि इसकी अपोजिट साइड इक्वल भी होती है और पैरेलल भी होती है। तो हमारे पास बाय थर्ड पॉइंट जो हमने थर्ड पॉइंट में नेमिंग की है, थर्ड पॉइंट की हेल्प से क्या है हमारे पास, जो पी क्यू है वो इक्वल है एस आर के और पी क्यू पैरेलल भी है हमारे पास एस आर के। अब Question में देखो, ये हमारे पास थर्ड पॉइंट से ये वैल्यू होगी हमारे पास गिवन होगी, एक तरह से हमने प्रूव कर दी। अब इस Question में देखो यहाँ से P Q, P Q equal है, यानी ये डिस्टेंस, ये दोनों इक्वल हैं। इक्वल का मतलब होता है कि हमारे पास इन दोनों की ऐसे फिगर को देखें, ये डिस्टेंस यानी जो पी क्यू है एस आर के इक्वल है, ये दोनों इक्वल हैं। जब दो लाइनों के बीच की डिस्टेंस इक्वल हो तो this implies हमारे पास क्या होता है, वो सामने वाली लाइन हमारे पास क्या होगी, क्यू आर पैरेलल होगी हमारे पास एस पी एस के या एस पी के। अगर ये लाइन इस लाइन के इक्वल है, यानी अपोजिट डिस्टेंस हमारे पास सेम डिस्टेंस है, तो वो लाइन आपस में क्या होती है, पैरेलल होती है। यहाँ से हो गया अपोजिट साइड पैरेलल तो हमारे पास आ गई। अब सेकंड पॉइंट क्या है हमारे पास, जो पी क्यू है, पी क्यू है पैरेलल है किसके, एस आर के। ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है। पैरेलल का मतलब होता है जब दो लाइनों के बीच की डिस्टेंस सेम हो, इट मीन्स हमारे पास क्या हो गया, दिस इम्प्लाइज अगर दो लाइनें पैरेलल है तो उनके बीच की डिस्टेंस सेम होगी। इट मीन्स जो एस पी है या पी एस है वो इक्वल होगी हमारे पास आर क्यू के। अब एक अपोजिट साइड पैरेलल थी और इक्वल थी, दूसरी अपोजिट साइड पैरेलल और इक्वल हमने शो कर दी। तो दिस इम्प्लाइज जब अपोजिट साइड पैरेलल हो इक्वल हो तो हमारे पास P Q R S is a parallelogram, तो वो हमारे पास क्या होगा, parallelogram. This is question number first. Dear students, if you like our video then like and share the video and also subscribe the channel. Thank you.